स्वस्त रहने के लिए लोग तरह तरह के जतन करते हैं कई बार सेहत बिगड़ जाये तो अस्पतालों का चक्कर भी लग जाता है मगर इलाज कुद्रती हो तो लोगों को कई तरह से रहत मिलती है दली में एक आध्यात्मसाधना केंदर लोगों के लिए नई आशा का केंदर बनकर ऊबरा है देखेे रिपोर्ट आजकल की भाग दोड़ भरी जिद्धि में इनसान तरःतरगी बिमारियों से खिर जाता है और फिर इन बिमारियों के इलाज के लिए उसे जिन्दगी भर जूजना पड़ता है लेकिन अब लोगों के शारेरिक विकारों को दूर करने के लिए कुद्रती तरीकों के साथ आगे आया है आध्यात्म साधना केंद्र जहां आसन, प्रणायम, ध्यान, मंत्रसाधना और कुद्रती इलाज के जरीए लोगों को ठीक किया जाता है Meditation चेतना के स्थर के उपर जाकर, Consciousness के स्थर के उपर जाकर के वहाँ जो विकार आ गए है, वहाँ जो खराबी आ गई है उसको ठीक करने की प्रक्रिया का है, उसको ठीक करने के प्रोसेस का नाम है और प्रेक्षा ध्यान एक विदी है, एक मैथडलोजी है जैसे आप कहिए हमियोपथी एक विदी है, आईरुवेदी के एक विदी है तो उसी प्रकार से प्रेक्षा ध्यान एक विदी है अंदर के उस विकार को दूर करने की और शरीर का विकार उससे ठीक होना शुरू हो जाता यह मैंने पहले ही आपसे निवेदन किया भगवान महावीर के दर्शन पर अधारित आध्यात्म साधना केंद्र साल 1965 से लोगों को प्रेक्षा ध्यान के जरीए मन के विकारों पर जीत की और अग्रसर कर रहा है यहां के योग प्रशिशिकों का मानना है कि जब तक इनसान मन के विकारों पर जीत हासिल नहीं करेगा तब तक शारिडिक विकारों पर जीत हासिल नहीं हो सकती क्योंकि जो समस्या होती हो मन के विकार ही है जिसका सरीर पर उसका प्रतिफल और प्रतिरूप में दिखाई देते हैं उसमें मन को कैसे कंट्रोल किया यह बैग्यानिक तरीके से में बताता हूँ इधर आई तो मेरे अंदर में इतना बदलाव आया कि आज मेरी नीद इतनी बढ़िया है मुझे स्टिफनेस चली गिया, स्ट्रेस लेवल जीरो आ गया है, डाइबिटीज का मेरा लेवल, शुगर लेवल से नीचे आ गया है इस अनोखे अध्धात्म केंदर में महीने में दो बार आवासिये कैंप आयूजित किया जाते हैं महस साथ दिनों में, साथ चरणों के कोर्स में, लोगों से मामूली फीस ली जाती है इस दोरान शिवर में आने वाले लोगों को हलका भोजन दिया जाता है इस केंदर में गंभीर बिमारियों के इलाज का भी दावा किया जाता है पचास सालों से लोगों की सिवा में लगा अध्यात्म साधना केंदर लोगों के लिए संजीवनी बनकर सामने आया है बरसों से गंभीर रोगों से जूज रहे लोगों को प्रेक्षा ध्यान के जरिये खुशिया बाटना एक अच्छी पहल की रूप में देखा जा रहा है तो फिलाल इस बुलटन में इतना ही बने रहे है नियूस्टेशन के साथ क्यों की खबरों का सिलसला यहां कभी नहीं थमता